loksabha चुनाव का रिजल्ट जारी होने में अब सिर्फ 11 दिन का समय बचा है। चुनावी नतीजे 4 जून को जारी होने वाले हैं। ऐसे में loksabha चुनाव को लेकर कई भविष्यवाणी की जा रही है। वो बात अलग है कि सभी पार्टी की भविष्यवाणी उनकी ही पार्टी की जीत बता रही है, लेकिन इस बीच सबसे ज्यादा चर्चा प्रशांत किशोर की भविष्यवाणी की हो रही है, जिस पर अब राजस्थान में भी सियासत गर्मा गई। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और congress नेता ashok gehlot ने prashant kishor की भविष्यवाणी पर अपनी प्रतिक्रिया दी। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं the nagari news. पूर्व cm ashok gehlot ने एक्स पर लिखा, चुनाव में मतदाताओं का मूड भांपने के बाद Bjp अब पूरी तरह से हताश हो चुकी है। Bjp ने अपने सभी नेताओं को और समर्थकों को निर्देश दिया है कि जिस भाषा में वे Bjp की प्रचंड बहुमत से जीत का दावा करते हैं, उसी भाषा का इस्तेमाल करें और Bjp के पक्ष में जनता में भ्रम पैदा करें। यही कारण है कि अचानक ही तमाम राजनीतिक विश्लेषकों, अर्थशास्त्रियों और पत्रकारों समेत तमाम लोगों की भविष्यवाणियों की बाढ़ आ गई। दरअसल राजनीतिक रणनीतिकार prashant kishor ने भविष्यवाणी करते हुए कहा था कि मोदी सरकार सत्ता में वापसी करेगी। उनके मुताबिक देश में मोदी विरोधी लहर देखने को नहीं मिल रही। मोदी के नाम पर Bjp इस चुनाव को जीतने जा रही है। prashant kishor के मुताबिक 400 पार और 370 का नारा बस Bjp का चुनावी गेम है। विपक्ष इसको समझ नहीं पाया और बुरी तरह उलझ कर रह गया। उनका कहना है कि एनडीए साल 2019 की तरह 303 के स्कोर पर या फिर उससे भी ज्यादा अच्छे नंबरों के साथ पास हो जाएगी। वहीं prashant kishor ने यूपी में एक मीडिया इंटरव्यू के दौरान एक और दावा किया है। उन्होंने कहा कि Bjp को यहां यानी यूपी में 80 सीटों का नुकसान हो सकता है। इस दावे के बाद Bjp के मिशन 80 को करारा झटका लग सकता है। अगर ये दावा सही होता है तो Bjp को इस बार 2019 के चुनाव से भी कम सीटें मिलेगी, जिसका सीधा फायदा सपा congress के गठबंधन को होगा। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए the nagari news. शुक्रिया।